हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका कंप्यूटर अवेयरनेस के इस कोर्स में। मैं हूं आपका दोस्त इंस्ट्रक्टर saurabh shukla. हम लोग देख रहे हैं NIMCET की तैयारी के लिए कंप्यूटर का सिलेबस, और इसमें आज हमें आखिरी टॉपिक कवर करना है, that is K-Map. तो आइए शुरुआत करते हैं इसकी। तो kmap में हमें काफ़ी कुछ पहले पढ़ना पड़ता है। kmap से एक सवाल लास्ट ईयर भी आया था और उसके पहले 2018 में इसके ऊपर बेस सवाल आ चुका है। भले ही इससे एक सवाल आया था और हम उम्मीद भी एक आध ही सवाल आने की कर रहे हैं इस टॉपिक से, लेकिन अगर आएगा तो बन जाएगा। ये ऐसा टॉपिक है, इसीलिए इसको ध्यान से देखिए, क्योंकि एक सवाल से भी आपका कॉलेज चेंज हो सकता है, आपकी रैंक चेंज हो सकती है। तो चलिए फोकस करते हैं। सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा minterm और maxterm के बारे में। तो ध्यान दीजिए minterm और maxterm क्या होते हैं। तो there are two ways in which we can put the Boolean function. आप लोगों ने इसके पहले के लेक्चर में बूलियन अलजेब्रा देखा, बूलियन फंक्शन देखा, और बूलियन फंक्शन को हम बूलियन आइडेंटिटीज की मदद से सिंप्लीफाई भी करते हैं। लेकिन ये सिंप्लीफिकेशन करना बहुत आसान हो जाता है kmap के द्वारा। लेकिन kmap को समझने के लिए पहले आपको minterm और maxterm का कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा। तो हम दो तरीके से चीज़ों को देखते हैं। एक है मिन, minterm कैनोनिकल फॉर्म और दूसरा है maxterm कैनोनिकल फॉर्म। तो पहले देखते हैं minterm क्या होता है। जैसे the product of all Boolean variables. Boolean variables क्या हैं? जो बुलियन फंक्शन के अंदर आप एक्स वाई या ए बी जो भी नाम से लिखते हैं, they are Boolean variables, जिनकी पॉसिबल वैल्यू या तो ज़ीरो हो सकती है या वन हो सकती है। आ, उनको हम आ, या तो सीधे तौर पे लिखते हैं या उसके कॉम्प्लीमेंट के तौर पे लिखते हैं, is known as minterm. The product of all Boolean variables with और without their complements is known as minterm. तो minterm में क्या होता है? प्रोडक्ट होता है बुलियन वेरिएबल्स का, और बुलियन वेरिएबल या तो सीधे ले सकते हैं या उसका कॉम्प्लीमेंट ले सकते हैं। Minterm for the Boolean variable A and B is, अब ए और बी अगर दो बुलियन वेरिएबल हैं तो minterm क्या क्या हो सकती है? तो हम लिख सकते हैं ए बी, तो ए एंड बी हो रहा है ये, ए बी बार यानी बी का कॉम्प्लीमेंट हो रहा है पर ए का नहीं हो रहा है। फिर ए बार बी, ए का कॉम्प्लीमेंट हो रहा है पर बी का नहीं हो रहा, ए बार बी बार दोनों का कॉम्प्लीमेंट हो रहा है। So if variable value is one, we will take the variable without its complement. If the variable value is zero, take its complement. तो वेरिएबल की वैल्यू अगर वन है तो वेरिएबल को एज it is ले लेना, और अगर उस वेरिएबल की वैल्यू ज़ीरो है तो हम उसका कॉम्प्लीमेंट लेंगे।
अब जैसे हमारे पास एक सिंपल सा सवाल है, मान लीजिए ए की वैल्यू वन है, बी की वैल्यू ज़ीरो है, सी की वैल्यू ज़ीरो है, तो minterm क्या होगी? तो ए की वैल्यू वन है तो उसको एज इट इज़ ले लीजिए, बी की वैल्यू ज़ीरो है तो उसको बी कॉम्प्लीमेंट ले लीजिए, सी की वैल्यू ज़ीरो है तो सी कॉम्प्लीमेंट ले लीजिए। ये हो गया minterm. कितना ईजी है, minterm अच्छे से समझ में आया। चलिए अब इसी तरीके से हम लोग शॉर्ट हैंड नोटेशन के बारे में भी समझते हैं। शॉर्ट हैंड नोटेशन क्या है? तो जैसे minterm आपको दिया हुआ है ए बी बार या बी कॉम्प्लीमेंट, ठीक है, तो आप ए का मतलब समझ गए वन है और बी का मतलब क्योंकि कॉम्प्लीमेंट लगा है इसलिए बी की वैल्यू ज़ीरो है, तो ये वन ज़ीरो है। वन ज़ीरो बाइनरी में है तो उसे डेसिमल में क्या लिखेंगे, टू लिखेंगे। So this is M two, this is min term. ये minterm आ गई हमारी, एम टू से डिनोट करेंगे। और ध्यान रखिएगा यहाँ small small M small M notation में यूज़ करते हैं, कैपिटल एम हम यूज़ करेंगे maxterm में, इसलिए स्मॉल एम और कैपिटल एम में डिफरेंस है नोटेशन में। तो नॉन कॉम्प्लीमेंट के लिए वन और कॉम्प्लीमेंट के लिए ज़ीरो। तो ये शॉर्ट हैंड नोटेशन है, मतलब इसी चीज़ को आप ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है। इस चीज़ को, ये दो वेरिएबल है ना ए और बी, इसके लिए आप ऐसा भी लिख सकते हो। अब देखिए सिंपल सा सवाल है, या कहें write the min term with three Boolean variables. अब तीन बुलियन वेरिएबल्स हैं ए बी सी, आपको इसका minterm लिखना है where the given short hand min term is M four. अब आपको एम फोर बोला हुआ है, ये शॉर्ट हैंड तरीका, मतलब शॉर्ट में लिखने का तरीका है। तो एम फोर आपको दिया हुआ है। अब एम फोर का मतलब क्या हो जाता है, वन ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। एम फोर का मतलब minterm, एम फोर का मतलब है फोर को बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे तो वन ज़ीरो ज़ीरो, तो वन मतलब ए हो गया, फिर ज़ीरो है तो बी बार, ज़ीरो है तो सी बार, क्योंकि ये ज़ीरो ज़ीरो है इसलिए कॉम्प्लीमेंट रहेगा, वन है तो ये एज इट इज़ रहेगा, तो A B bar C bar. कितना ईजी है। तो ये दोनों तरीके से आप कर सकते हो, ये गिवन है तो शॉर्ट एंड में भी लिख सकते हो, शॉर्ट एंड में दिया है तो आप ऐसे भी लिख सकते हो। अब जैसे minterm पढ़ा वैसे ही maxterm पढ़ते हैं। अगर केवल minterm पढ़ते तो कोई कन्फ्यूजन नहीं होता, लेकिन maxterm पढ़ेंगे तो थोड़ा बहुत कन्फ्यूजन हो सकता है, तो बहुत केयरफुली चीज़ों को समझिएगा। जैसे हम minterm में प्रोडक्ट ऑफ बुलियन वेरिएबल्स लेते थे, यहाँ पे सम ऑफ बुलियन वेरिएबल्स लेंगे, और बुलियन वेरिएबल की बुलियन वेरिएबल को डायरेक्ट भी ले सकते हैं और कॉम्प्लीमेंट के साथ भी ले सकते हैं, तो उसको हम बोलते हैं maxterm. अब maxterm क्या क्या हो सकता है, अगर दो बुलियन वेरिएबल्स हैं ए एंड बी, तो फिर maxterm क्या क्या हो सकता है? तो ए प्लस बी हो सकता है, क्योंकि यहाँ सम के रूप में रिप्रेजेंट कर रहे हैं, सम ऑफ बुलियन वेरिएबल्स, तो या तो ए प्लस बी हो सकता है, या ए प्लस बी बार हो सकता है, या फिर ए बार प्लस बी हो सकता है, या फिर ए बार बी बार हो सकता है।
If the value, अब अब देखिएगा, if the variable value is zero, अगर वेरिएबल की वैल्यू जीरो होती है then we will take the variable without a complement. यहाँ उल्टा है, ठीक है, minterm के केस में अलग था, maxterm के केस में अलग है। maxterm में अगर वेरिएबल की वैल्यू जीरो है तो हमें उस वेरिएबल को एज it is लेना है, और अगर वेरिएबल की वैल्यू वन है तो फिर हम उसका कॉम्प्लीमेंट लेंगे, ठीक है ना। बिल्कुल उल्टा हो गया ना इसका, क्योंकि minterm के केस में हम ले रहे थे कि वेरिएबल की वैल्यू वन है तो एज it is लेंगे वेरिएबल को, और जीरो है तो कॉम्प्लीमेंट लेंगे, पर यहाँ उल्टा हो गया है, तो इसका ध्यान रखेंगे। जैसे मान लीजिए आपको सवाल दिया है कि ए की वैल्यू जीरो है, बी की वैल्यू वन है, सी की वैल्यू वन है, तो इसका maxterm क्या होगा? तो maxterm सिंपली हमें वेरिएबल्स को ऐड करना है, पर ए वेरिएबल को एज it is लेंगे क्योंकि ये जीरो है, बी और सी वेरिएबल की वैल्यू वन है इसलिए इनका कॉम्प्लीमेंट लेंगे, तो B bar plus C bar, ये हो गया maxterm, ठीक है। बस यही जो उल्टा है ना दोनों का, इसीलिए कंफ्यूजन हो सकता है। तो मेक श्योर कि आप minterm और maxterm में बिल्कुल कंफ्यूज ना हो, इस कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ लें। Then अब हम बात करते हैं शॉर्ट एंड नोटेशन की। maxterm के लिए यहाँ कैपिटल एम हम यूज़ करेंगे, जैसे कोई maxterm हमें निकालना है ए प्लस बी बार का, तो देखिए ए वेरिएबल, अब maxterm में क्या होता है, वेरिएबल अगर एज it is लिया जा रहा है तो वो ज़ीरो रहा होगा, तो वेरिएबल की वैल्यू ज़ीरो रही होगी, और कॉम्प्लीमेंट लिया है तो उसकी वैल्यू वन रही होगी, तो ये जीरो वन है, zero one is M one, zero one का बाइनरी का डेसिमल करिए तो वन आएगा, तो ये एम वन हो गया। ऐसी ये शॉर्ट एंड प्रॉपर्टी है, शॉर्ट एंड नोटेशन है A plus B bar plus C bar का, तो ए क्योंकि एज it is लिया है वेरिएबल तो ज़ीरो ले लेंगे, इन दोनों को कॉम्प्लीमेंट लिया है इसलिए वन वन ले लेंगे, तो zero one one is nothing but three, तो ये M three, capital M three, ये हो जाएगा maxterm इसका। तो हम इस चीज़ को ऐसे भी लिख सकते हैं, इस चीज़ को ऐसे भी लिख सकते हैं, और ऑब्वियस सी बात है कि इतना बड़ा लिखने की बजाय इतना छोटा लिख रहे हैं, तो ये शॉर्ट एंड नोटेशन कहलाता है। अब हम समझेंगे Sum of Products क्या होता है। देखिए Sum of Products में हम यूज़ करते हैं मिन टर्म्स, और इसी तरीके से हम पढ़ेंगे प्रोडक्ट ऑफ सम, तो उसमें हम यूज़ करते हैं maxterm. तो इसी के लिए हमने minterm और maxterm पढ़ा था। अब समझिए Sum of Product क्या होता है। A canonical sum of product is a Boolean expression that entirely consist of min terms. आपको जो बुलियन फंक्शन दिया रहता है, बुलियन एक्सप्रेशन दिया होता है, अगर minterm क्या थी, minterm थी प्रोडक्ट ऑफ बुलियन वेरिएबल्स, ठीक है, अब वो ए बी सी का प्रोडक्ट है जो भी है, तो जो प्रोडक्ट्स हैं उनको सम कर रहे हैं, प्रोडक्ट्स को सम कर रहे हैं, तो इसको क्या बोलेंगे, Sum of Products. तो जो बुलियन फंक्शन दिया है वो Sum of Products के फॉर्म में दिया हुआ है।
F is a Boolean function of two variables. अब एक एग्जाम्पल से इस बात को समझ रहे हैं कि मान लीजिए एफ एक बुलियन फंक्शन है जो कि दो वेरिएबल्स का फंक्शन है, एक्स और वाई, और कुछ इस तरीके से है कि the x and y are the, are दो बार लिख दिया मैंने, are the inputs, are the inputs of the Boolean function f। मतलब बुलियन फंक्शन है उसमें दो वेरिएबल्स हैं एक्स और y, whose output is true when any one of the input is set to true। मतलब दोनों में से कोई भी अगर ट्रू है तो आउटपुट भी ट्रू आएगा, ऐसा रिलेशन है। अब आप इस बात को समझ गए होंगे। ज़रा इसको ट्रुथ टेबल से हम बनाते हैं, उसके बाद फिर हम इसका बुलियन फंक्शन डिज़ाइन करेंगे और बुलियन फंक्शन बनाएंगे Sum of Products के फॉर्म में। तो पहले तो इसके ट्रुथ टेबल को बनाते हैं। ट्रुथ टेबल क्या कह रहा है कि दोनों में से कोई भी इनपुट अगर वन है तो रिजल्ट वन आएगा। तो इसका मतलब अगर दोनों ज़ीरो हैं तो तो ज़ीरो आएगा और वन आएगा अगर दोनों में से कोई भी एक भी वन है। तो देखो यहाँ ये वन है तो इसलिए वन आ गया, यहाँ ये वन है इसलिए वन आ गया, यहाँ तो दोनों वन है तो भी वन आ गया। ठीक है, अब एक्स और वाई इसको लिखते कैसे हैं? minterm अगर हमको इनकी तैयार करनी है, भाई दो वेरिएबल्स थे तो चार possible in combination of inputs हो सकते थे, चारों हमने लिख लिए बुलियन फंक्शन में। अब मैं ये देख रहा हूँ कि इसको minterm में कैसे लिखते हैं। भाई जीरो जीरो है अगर एक्स और वाई की वैल्यू तो minterm लिखोगे एक्स बार वाई बार, क्योंकि minterm में क्या होता है अगर वेरिएबल की वैल्यू जीरो है तो उसका कॉम्प्लीमेंट लेते हैं, अगर वेरिएबल की वैल्यू वन है तो उसको एज it is लेते हैं। तो ये एक्स बार वाई बार हो गया। यहाँ पे जीरो वन है तो ये एक्स बार वाई हो गया, यहाँ वन जीरो है तो यहाँ पे एक्स वाई बार आ गया, दोनों वन है तो एक्स वाई आ गया। ये इन चारों की minterm मैंने लिख दी है, लेकिन हमें सिर्फ वही मिन टर्म्स लिखनी है जिनसे रिजल्ट वन आ रहा है, मतलब ये तीन, मतलब ये तीनों मिन टर्म्स मुझे लिखनी है और मुझे इसको Sum of Products के फॉर्म में लिखना है। तो मैं कैसे लिखूंगा, एफ इस इसको लिख लिया प्लस इसको लिख लिया प्लस इसको लिख लिया। देखिए ये तीनों टर्म्स मैंने यहाँ पर लिख लिए और प्लस, तो ये है प्रोडक्ट्स, ये एक इन दोनों का प्रोडक्ट हो रहा है, ये इन दोनों का प्रोडक्ट हो रहा है, ये इन दोनों का प्रोडक्ट हो रहा है और इन सबको सम कर रहे हैं। तो हम क्या बोल रहे हैं, Sum of Products, इसको शॉर्ट में लिखते हैं एस ओ पी। इसी तरीके से अब हमको ये समझना है कि क्या हम जो Sum of Products गिवन है, अगर आपको इस तरीके से Sum of Products गिवन है तो क्या आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं शॉर्ट एंड नोटेशन में? बिल्कुल कर सकते हैं। अगर आपको ये एक्सप्रेशन दिया हुआ है तो आप वेरिएबल की वैल्यू क्या समझे, यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट है तो ज़ीरो, यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट नहीं है तो वन, तो ये ज़ीरो वन है। इसी तरीके से ये वन ज़ीरो है, इसी तरीके से ये वन वन है। अब इसको आप बाइनरी से डेसिमल करोगे तो वन आता है, इसको करोगे तो टू आता है, इसको करोगे तो थ्री आता है। तो ये M one M two M three ये मिन टर्म्स हो गई। तो इस चीज़ को मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ, ये शॉर्ट एंड है, मतलब इस चीज़ को आप एम वन लिख सकते हो, इस चीज़ को एम टू लिख सकते हो, इस चीज़ को एम थ्री लिख सकते हैं। यही तो अभी आपने minterm में पढ़ा था।
अच्छा, अगर मैं कन्वर्ट करना चाहता हूँ शॉर्ट हैंड नोटेशन को एसओपी में, अभी आपने क्या किया था, Sum of Products गिवन था, इसको आप मिन टर्म्स में एक्सप्रेस कर रहे थे। अब उल्टा दिया हुआ है, आपको शॉर्ट हैंड में दिया हुआ है और उसको एसओपी में कन्वर्ट करना है। तो जैसे आपको फंक्शन इस फॉर्मेट में भी दे सकते हैं, सवाल आएगा तो इस तरीके से लिखा हुआ आ जाएगा। ये क्या है, सबमिशन सम का सिंबल है, सम को डिनोट करता है, ठीक है। तो Sum of Products है ना, इसलिए ये ऐसा बना रहता है। और इसमें अगर वन टू थ्री लिखा है तो इसका मतलब है ये तीन ऐसे minterm हैं जिनके लिए रिजल्ट वन आ रहा है। तो ये बुलियन फंक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो बुलियन फंक्शन हम कैसे बना सकते हैं, हम समझ गए ये minterm है वन टू थ्री, तो M one M two M three इनका सम हो रहा है। अब ये एम वन का मतलब क्या हो गया, इसको डेसिमल को बाइनरी में चेंज करिए तो ये जीरो वन हो गया, ये वन जीरो हो गया, ये थ्री को लिखेंगे वन वन। अब जीरो वन है तो इसको दो वेरिएबल्स हैं हमारे पास एक्स और वाई, उसमें हमें रिप्रेजेंट करना है तो हम लिखेंगे एक्स बार वाई, क्योंकि जीरो का मतलब हो जाएगा कॉम्प्लीमेंट, वन का मतलब हो जाएगा एज it is. तो यहाँ पे वन जीरो को लिख सकते हैं एक्स वाई बार और वन वन को लिख सकते हैं एक्स वाई। तो देखिए आपने इसी एक्सप्रेशन को रिवर्स में लिख लिया, यानी कि एस ओ पी में लिख लिया, ठीक है। तो शॉर्ट एंड में दिया है तो आप उसे एस ओ पी में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं Product of Sum की। अगेन मैं बोल रहा हूँ Sum of Product आपको ईजिली समझ में आया, Product of Sum भी ऐसा ही है, इसका उल्टा ही है जस्ट, तो कन्फ्यूजन हो सकता है, फिर आपको maxterm थोड़ा ध्यान में रखना है। तो देखते हैं यहाँ पर आपको कितना समझ में आता है। A canonical product of sum is a Boolean expression that entirely consist of max term. तो जैसे Sum of Products min term से बनता है, Product of Sum max term से बनता है। और maxterm कैसे निकाला जाता है वो अभी हम सीख चुके हैं। तो अगर यहाँ देखा जाए तो हमें Product of Sum करना है और maxterm क्या होता है, sum of variables. Sum of variables कई सारे हैं, उनका प्रोडक्ट कर रहे हैं, तो ये हो जाता है Product of Sum. तो x और y दो वेरिएबल्स हैं हमारे पास, ये इनपुट हैं किसी बुलियन फंक्शन f में, और उसका आउटपुट ट्रू आएगा यानी वन आएगा when only one of the input is set to true. अगर दोनों में से एग्जैक्टली कोई एक वन है तो ही रिजल्ट क्या आएगा, वन आएगा, अदरवाइज जीरो आएगा। तो सबसे पहले इसका ट्रुथ टेबल बनाते हैं। हमें फाइनली बनाना क्या है, Product of Sum बनाना है, तो वो बुलियन फंक्शन हमें फाइंड आउट करना है Product of Sum के फॉर्मेट में रिप्रेजेंट करते हुए, जिसमें ये कहा जा रहा है कि दो बुलियन वेरिएबल एक्स और वाई हैं जिनका रिजल्ट ट्रू आएगा अगर दोनों में से कोई एक वेरिएबल की वैल्यू, एग्जैक्टली एक वेरिएबल की वैल्यू वन है। तो हमने इसको ट्रुथ टेबल में बनाया, दोनों में से एक वन है, ठीक है, एग्जैक्टली एक ही वन है तो उसका रिजल्ट वन आ रहा है। अगर दोनों वन है या दोनों जीरो है तो रिजल्ट जीरो आ रहा है। अब इसी चीज़ को maxterm में कैसे लिखेंगे, तो मैंने आपसे कहा था वेरिएबल की वैल्यू जीरो है तो यहाँ पर एज it is लेंगे वेरिएबल, और वन है तो कॉम्प्लीमेंट लेंगे। यहाँ उल्टा हो जाता है maxterm में। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर x प्लस वाई लिखा है क्योंकि ये दोनों जीरो थे, ये जीरो वन है तो मुझे x प्लस वाई बार लिखना पड़ेगा, फिर वन जीरो है तो मैं x बार प्लस वाई लिखूंगा, वन वन है तो x bar plus y bar लिखूंगा। लेकिन इसमें मुझे ये देखना है कि आ, कौन सी टर्म्स हैं जिसमें वन आ रहा है, आ, बेसिकली कौन सी टर्म है जिसमें ज़ीरो आ रहा है, ठीक है। हमें जैसे minterm वाला होता था, Sum of Products होता था, तो वहाँ पे हम देखते थे कौन सी टर्म्स हैं जिसमें वन आ रहा है, तो हम उन टर्म्स को ऐड करते थे, उन मिन टर्म्स को ऐड करते थे। लेकिन maxterm में क्या होता है, हमें फॉल्स देखना होता है, हमें देखना होता है कि बुलियन फंक्शन की वैल्यू कब ज़ीरो आ रही है, वो वाले मैक्स टर्म्स को हमें लिखना पड़ेगा। और मैक्स टर्म्स को हमें क्या करना पड़ता है, मल्टीप्लाई करना पड़ता है, प्रोडक्ट लिखना पड़ता है। तो multiply all the max terms for which the output is false. तो ये दोनों maxterm हैं जिनके लिए आउटपुट फॉल्स आ रहा है, तो इन दोनों को हम क्या करेंगे, प्रोडक्ट कर लेंगे। तो ये maxterm है, ये maxterm है, दोनों का हमने प्रोडक्ट निकाल लिया। तो ये कहलाता है कैनोनिकल प्रोडक्ट ऑफ सम। अब हमको समझना है कि कैसे हम प्रोडक्ट ऑफ सम गिवन है तो उसको शॉर्ट एंड में कन्वर्ट करें, यानी maxterm के फॉर्म में कन्वर्ट करें। तो जैसे मान लीजिए हमारे को ये दिया हुआ था, अब हमें मालूम है कि ये दोनों वेरिएबल पे कॉम्प्लीमेंट नहीं है तो ज़ीरो ज़ीरो ले लो, और यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट है तो वन वन ले लो। तो ये एम ज़ीरो हो जाएगा, ये एम थ्री हो जाएगा बाइनरी टू डेसिमल करने से। और इन दोनों का हमें क्या करना है, प्रोडक्ट करना है। तो ये हो गया प्रोडक्ट ऑफ सम। और इसको लिखने का एक तरीका ये भी होता है, तो आप इस सिंबल को बोलते हो pi symbol, basically capital pi लिखा होता है, बिग लेटर पाई लिखा रहता है, तो पाई ऑफ प्रोडक्ट्स भी बोलते हैं इसको। तो pi of products of max term zero and three, तो एम ज़ीरो और एम थ्री वाली जो maxterm है इनका प्रोडक्ट हो रहा है। तो ये शॉर्ट एंड में ऐसे लिखा जाता है और प्रोडक्ट ऑफ सम में ऐसे लिखा जाता है। आप इससे ये बना सकते हो और इससे ये बना सकते हो, बहुत ईजी है इसका कन्वर्जन भी। बस ये याद रखना है, यहाँ ज़ीरो पे कॉम्प्लीमेंट नहीं लेते हैं, वन पे कॉम्प्लीमेंट लेते हैं। चलिए एक और सवाल करते हैं हम। हमारे पास शॉर्ट एंड नोटेशन है इस तरीके से और इसको प्रोडक्ट ऑफ सम में हमें कन्वर्ट करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोडक्ट ऑफ, यहाँ पर पाई ऑफ प्रोडक्ट्स में वन टू थ्री दिया है, तो maxterm दिया है आपको M one M two M three, और इसका अगर बाइनरी करेंगे तो ये ज़ीरो वन हो जाएगा, ये वन ज़ीरो हो जाएगा, ये वन वन हो जाएगा। और आप जानते हो ज़ीरो वन में ज़ीरो है तो कॉम्प्लीमेंट नहीं लेना है, वन है तो कॉम्प्लीमेंट लेना है। तो ये एक्स प्लस वाई बार हो गया, इनका सबका प्रोडक्ट होना है ना, एक्स प्लस वाई बार ले लिया, इसको क्या लिखेंगे एक्स बार प्लस वाई, इसको क्या लिखेंगे x bar plus y bar. इन तीनों का यहाँ पे हम कर रहे हैं प्रोडक्ट। तो बहुत ही सिंपल है। इसी तरीके से अब हम एक और चीज़ समझते हैं कि अगर हमें प्रोडक्ट ऑफ सम में कोई बुलियन फंक्शन दिया हुआ है उसको कन्वर्ट करना है Sum of Products में या इसका रिवर्स करना है, तो वो हम कैसे करेंगे। सबसे पहले हम कन्वर्जन देख रहे हैं कि प्रोडक्ट ऑफ सम हमें गिवन है, जैसे ये प्रोडक्ट ऑफ सम गिवन है, ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, इसके बाद हम डायरेक्ट इस पर आ सकते हैं, लेकिन मैं करके आपको बता रहा हूँ। तो ये जो है ये आपको प्रोडक्ट ऑफ सम दिया हुआ है, इस नोटेशन से आप समझ गए कि ये प्रोडक्ट ऑफ सम दिया हुआ है। अब इसमें ये टू थ्री फाइव क्या है, ये maxterm दी हुई है क्योंकि ये प्रोडक्ट ऑफ सम है। आपको minterm निकालना है कि maxterm निकालना है ये समझना बहुत आसान है। अगर आपको ये पाई दिया हुआ है यानी प्रोडक्ट ऑफ सम दिया हुआ है तो फिर आपको maxterm देखना है। अब देखिए प्रोडक्ट ऑफ सम में एक्सप्रेस करने के लिए पहले आपने maxterm निकाल लिया M two M three M five जो कि बिल्कुल क्लियरली दिख रहे थे, और ये टू थ्री फाइव का बाइनरी कर लिया तो ज़ीरो वन ज़ीरो। अब यहाँ पे ऑब्वियसली तीन वेरिएबल्स होंगे क्योंकि फाइव तक चले गए हो आप, ज़ीरो वन वन और फिर वन ज़ीरो वन। ये मैंने इन तीनों का बाइनरी लिख लिया है। अब इसको आप maxterm में कैसे रिप्रेजेंट करोगे तो आपको मालूम है ज़ीरो है तो उसका कॉम्प्लीमेंट नहीं लेना है और वन है तो कॉम्प्लीमेंट लेना है। तो ज़ीरो की जगह एक्स लिख लिया, वन की जगह वाई बार लिख लिया, ज़ीरो की जगह जेड लिख लिया, इन सबको ऐड कर लिया, ये एक maxterm हो गई। इस तरीके से ये maxterm क्या होगी, X Y bar Z bar, ये maxterm क्या होगी, X bar Y Z bar, और इन तीनों का आपने कर लिया प्रोडक्ट, ये आपका प्रोडक्ट ऑफ सम है। तो आपको प्रोडक्ट ऑफ सम तो दिया है, चाहे सवाल इस तरीके से दिया हो चाहे सवाल इस तरीके से दिया हो, आपको क्या गिवन है, प्रोडक्ट ऑफ सम गिवन है। इसको आपको कन्वर्ट करना है Sum of Products में। मैं फिर रिपीट करके कह रहा हूं, आपको जब सवाल आएगा तो ये भी दिया हो सकता है बुलियन फंक्शन के रूप में, ये भी लिखा हुआ हो सकता है सवाल में, दोनों बातें एक ही हैं, ये आपको समझ में आना चाहिए। अब ये जो प्रोडक्ट ऑफ सम आपको दिया हुआ है इसको आपको कन्वर्ट करना है Sum of Products में। तो सिंपल थंब रूल याद रखिएगा। सबसे पहली बात, आप सिग्मा लगा लीजिए, सिंपल, आपका यहाँ पाई था ना, आप इसको पलट दीजिए, सिग्मा लगा दीजिए। ये प्रोडक्ट वाला था, आपको सम ऑफ लेकर आना है। उसके बाद जो यहाँ पे मिसिंग है वो लिख दीजिए। जैसे अब ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पर जो टर्म्स होंगी वो आठ होंगी, ज़ीरो से लेके सेवन तक। क्यों होंगी? क्योंकि फाइव लिखा हुआ मतलब तीन वेरिएबल्स होंगे इसमें, तीन वेरिएबल्स के लिए आठ कॉम्बिनेशंस बनते हैं, तो ज़ीरो से लेकर सेवन तक बनते हैं। टू थ्री फाइव इसमें ले चुके हैं। तो जब मैं इस एक्सप्रेशन से ये बना रहा हूँ तो मैं सीधे क्या लिखूंगा, सिग्मा लिखूंगा। अगर आपको ये गिवन होता तो आप इससे पहले ये बनाना पड़ता, ये बन जाता आपका, तो आप इजीली समझ जाते कि टू थ्री फाइव इसमें minterm, इसमें maxterm थे। तो यहाँ सिग्मा नोटेशन में आप जो मिसिंग है वो लिखोगे ज़ीरो वन फोर सिक्स सेवन, बाकी तीनों तो यहाँ आ चुके हैं। बस ये जो हो गया ना, ये आपका आंसर हो गया, ये Sum of Products हो गया। लेकिन ऑप्शंस अगर बुलियन फंक्शन के रूप में दिए हुए हैं तो आप इसको कन्वर्ट करना जानते हो। आप क्या लिखोगे, ज़ीरो है तो ये M zero, M one, M four, M six, M seven, ये इस तरीके से लिखा हुआ है। और थ्री वेरिएबल्स हैं तो आप इसको लिख सकते हो ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, इसको लिख सकते हो ज़ीरो ज़ीरो वन, ये फोर को वन ज़ीरो ज़ीरो, सिक्स को वन वन ज़ीरो, सेवन को ट्रिपल वन। ये सिंपल डेसिमल टू बाइनरी किया है आपने। अब minterm में आपको बहुत अच्छी तरीके से मालूम है, minterm के केस में ज़ीरो है तो कॉम्प्लीमेंट लेते हैं, वन है तो कॉम्प्लीमेंट नहीं लेते हैं। तो ये हो जाएगा X bar Y bar Z bar, ये हो जाएगा X bar Y bar Z, ये हो जाएगा X Y bar Z bar, ये हो जाएगा एक्स वाई जेड बार, ये हो जाएगा X bar Y bar Z bar. ये आपका Sum of Product आ गया। आप इससे ये निकाल सकते हो, इससे ये निकाल सकते हो, ठीक है।
चलिए अब हम कन्वर्जन करके देखते हैं एक और सवाल में जिसमें हमें Sum of Products गिवन है और हम Product of Sum निकाल रहे हैं। सोचो कि आपको अगर ये सवाल दिया होता है इस तरीके से, तो आपको फाइनली ये निकालना है, वो कैसे निकालोगे? तो ये जो दिया हुआ है आप इससे क्या कर लो, आ, क्योंकि ये Sum of Products गिवन है तो आप इसमें x लिखा है, x बार लिखा है तो ज़ीरो लिखो, y बार लिखा है तो ज़ीरो लिखो, z बार मतलब ये इस स्टेप के बाद ये वाली स्टेप ऊपर वाली लिखना। यहाँ पे जिस पे बार लगा है वहाँ ज़ीरो लिखना, जिस पे बार नहीं लगा वहाँ वन लिखना। तो मैंने इस पूरे एक्सप्रेशन को इस तरीके से बाइनरी में लिख लिया है और ये जो बाइनरी वाली टर्म है इससे मुझे पता चल जाएगा मिन टर्म्स क्या हैं, बाइनरी टू डेसिमल करके ये ज़ीरो टू थ्री फाइव सेवन आ गया। ये हमारी है मिन टर्म्स और इसी के कारण हम ऐसा लिख सकते हो। अब आपको ये Sum of Products गिवन है, इसको Product of Sum में कन्वर्ट करना है, तो सबसे पहले ये जो सिग्मा नोटेशन है इसको पाई नोटेशन में कन्वर्ट करिए और जो यहाँ पर मिसिंग है वो लिख दीजिए, दैट इज वन फोर सिक्स, बाकी सब तो यहाँ पे लिखे ही हुए थे। अब आप ये जानते हैं कि ये maxterm है, तो आपने लिखा M one, M four, M six, इसमें डेसिमल टू बाइनरी कर लीजिए तो वन का हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो वन, फोर का हो जाएगा वन ज़ीरो ज़ीरो, सिक्स का हो जाएगा वन वन ज़ीरो। इस तरीके से मुझे यहाँ पर बाइनरी में मिल गया। अब इसको देखकर आप इजीली बता सकते हो, क्योंकि ये maxterm वाली बात है तो यहाँ पे ज़ीरो लिखा है तो आपको कॉम्प्लीमेंट नहीं लेना है, वन लिखा होगा तो कॉम्प्लीमेंट लेना है। तो ये x plus y plus z bar हो गया, फिर इसको लिखेंगे तो x bar plus y plus z हो जाएगा, इसको लिखेंगे तो x bar plus y bar plus z हो जाएगा। तो ये हमने यहाँ पर बना लिया Product of Sum. अब हम लोग करते हैं kmap, जो असली चीज़ है जिस पर बेस सवाल आ सकते हैं, बाकी बेसिक्स हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। kmap क्या है, तो बेसिकली ये सिस्टमेटिक वे है बुलियन एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई करने का। कई बार आप आइडेंटिटीज़ लगा के सिंप्लीफाई करते हो तो भी आप डाउट में रहते हो कि क्या ये और सिंप्लीफाई हो सकता है, लेकिन kmap वाले मेथड से आप बहुत बढ़िया तरीके से सिस्टमेटिकली सिंप्लीफाई कर सकते हो बुलियन एक्सप्रेशन को। With the help of K map we can find the simple P O S and S O P. K map को हम बोलते हैं कर्नॉफ मैप, कर्नॉफ मैप का ही शॉर्ट है kmap, तो कभी सवाल में कर्नॉफ मैप बोला जाए तो आप कंफ्यूज मत होना। आ, तो क्या स्टेप्स हैं अगर आपको kmap की मदद से बुलियन एक्सप्रेशन को सॉल्व करना है, मतलब आपको एक बुलियन फंक्शन दिया है, अब वो किसी भी फॉर्मेट में दिया जा सकता है आपको बुलियन फंक्शन, वो Sum of Products में भी दिया जा सकता है, Product of Sum में भी दिया जा सकता है, minterm maxterm के रूप में भी दिया जा सकता है, सिग्मा नोटेशन में भी दिया जा सकता है, पाई नोटेशन में भी दिया जा सकता है। बट आपको अगर एक एक्सप्रेशन दिया हुआ है तो सबसे पहले क्या करना है, आपको देखना है उसमें कितने नंबर ऑफ वेरिएबल्स है। नंबर ऑफ वेरिएबल्स दो हैं, तीन हैं, चार हैं, पाँच हैं, उसके आधार पर आप kmap बनाते हो। kmap एक रेक्टेंगुलर डायग्राम है जिसको मैं अभी आपको बताता हूँ, और वो इस बात पर डिपेंड करता है कि टोटल नंबर ऑफ वेरिएबल्स कितने हैं। फिर आपको क्या करना है, आइडेंटिफाई मिन टर्म्स और max term as given in the problem. अब आपको हो सकता है कि Sum of Products गिवन हो तो आप मिन टर्म्स निकालेंगे, अगर आपको बुलियन एक्सप्रेशन दिया हुआ है Product of Sum के फॉर्म में तो आप maxterm निकालेंगे। तो ये डिपेंड करता है कि आपको जो सवाल दिया गया है उसमें बुलियन एक्सप्रेशन किस फॉर्मेट में दिया हुआ है। फिर आपको क्या करना है, for Sum of Products, अगर Sum of Product दिया हुआ है तो आपने minterms निकाल लिए हैं, तो आपको क्या करना है, वो जो डायग्राम आप बनाओगे kmap, उसमें वन रखना है उन ब्लॉक्स में जहाँ पे minterm, जहाँ पर minterm एग्जिस्ट करता है। यानी आपने जैसे बोला कि minterm है एम वन, तो अब Sum of Products में कुछ minterms होंगी, जैसे M one plus M three plus M five ऐसा लिखा हुआ है। तो एम वन है इसका मतलब है zero zero one, M M three है मतलब zero one one, M five है मतलब वन ज़ीरो वन। इस तरीके से आपकी minterms हैं। अब ये minterms वाला जो बॉक्स होगा, जो डायग्राम आप बनाओगे उसमें हर एक बॉक्स एक एक minterm का होगा। तो जो जो minterm वाले बॉक्स हैं उन पर आपको वन लिखना है। जो Sum of Products में minterms आ रही हैं उस जगह पर आपको वन लिखना है, बाकी जगह आप ज़ीरो लिख दो। अगर आप Product of Sum की बात करो, अगर आपको सवाल जो दिया है वो Product of Sum के फॉर्म में दिया है तो आप maxterm निकाल रहे होगे। तो maxterm अगर निकाल रहे होगे तो आप वही जो kmap बनाओगे, डायग्राम बनाओगे, तो उसमें बहुत सारे सेल हैं, हर एक सेल एक maxterm के लिए होगा। तो आपको ये देखना है कि कहाँ कहाँ ज़ीरो है, मतलब जहाँ जहाँ maxterm है वहाँ वहाँ ज़ीरो रखना है आपको, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, मेक रेक्टेंगल, मैं दोनों तरह के सवाल आपको करके बताऊंगा। Make rectangular groups containing total terms in power of two. अब उसके बाद आपको ग्रुप्स बनाने, अभी ये सब एग्जाम्पल से ज़्यादा क्लियर होगा। ग्रुप में दो एलिमेंट हो सकते हैं, दो वन हो सकते हैं, या चार हो सकते हैं, या आठ हो सकते हैं, पर टू की पावर्स में ही हो सकते हैं। And try to cover as many elements as you can in a group. और ग्रुप जितना बड़ा हो सकता है उतना बड़ा बनाना है, पर उसके भी कुछ नियम है। चलिए एक सवाल के थ्रू हम लोग चीज़ों को समझते हैं। सबसे पहले आपको ये क्या गिवन है, आप बताइए, एसओपी गिवन है कि पीओएस गिवन है? आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं, ठीक है। अगर ये ये जो क्लास हम लोग कर रहे हैं ये तो मोनोलॉग हो गया, मैं आपको बोलता जा रहा हूँ, आपका रिस्पॉन्स मुझे पता ही नहीं है, लेकिन आपको ये इंटरेक्टिव लगनी चाहिए क्लास। और इंटरेक्टिव बनाने के लिए आपको क्या करना है, जो मैं सवाल पूछ रहा हूँ उसका आप आंसर, क्योंकि अभी जितना पढ़ा अगर ध्यान से पढ़ा है तो आप आंसर कमेंट बॉक्स में दे दीजिए, तो मुझे पक्का हो जाएगा कि हाँ आप लोग इन्वॉल्व हो, आपको ही मज़ा आएगा। तो आप क्या करो, सबसे पहले मुझे अभी कमेंट में ये बताओ कि ये Sum of Products गिवन है कि Product of Sum गिवन है। इस नोटेशन को देखकर ही आप बता दोगे कि ये Sum of Product है कि Product of Sum है, ठीक है। इसका आंसर सबमिशन लिखा है ना, तो Sum of Products है। अब Sum of Product है तो ये अंदर minterm दी है कि maxterm दी है? ऑब्वियसली इस एसओपी में minterm दी है, तो minterm दी है तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, M one, M three, M six, M seven ऐसे लिख सकते हैं, और इसको बाइनरी में इस तरीके से लिख सकते हैं। तो फिर ये जो एक्सप्रेशन है वो ये दिया हुआ है आपको, ये इजीली आप यहाँ से बना सकते हो। अब आपको सवाल में ये दिया होता या डायरेक्टली ये दिया होता, एक ही बात है, एक दूसरे को में कन्वर्ट तो आप कर ही सकते हो।
अब आप क्या करो, kmap कैसे बनाते हो, एक रेक्टेंगुलर डायग्राम बना रहे। अगर तीन वेरिएबल्स का है तो एक तरफ मैंने ए लिख लिया है, दूसरी तरफ मैंने बी सी लिख लिया है। तो ए लिख लिया है तो ए वेरिएबल की वैल्यू जीरो या वन हो सकती है, जबकि बी सी वेरिएबल की वैल्यू जीरो जीरो हो सकती है, जीरो वन हो सकती है, वन वन हो सकती है, वन जीरो हो सकती है। बट ध्यान रखिएगा kmap बनाते वक्त ये जीरो वन के बाद यहाँ वन जीरो मत लिख दीजिएगा, ये वन वन है और ये वन जीरो है। ये बिल्कुल जैसे ग्रे कोड होता है ना, बिल्कुल वैसा ही है। तो एक बिट में ही चेंज हो रहा है यहाँ पर। तो इस तरीके से ये लिखना है, बस इसमें आप गलती मत कर देना। तो जैसे ग्रे कोड आगे बढ़ते थे बिल्कुल वैसे ही ये आगे बढ़ने वाला है। अब हम देख रहे हैं आ, कि minterm कौन सी है। तो ये देखो zero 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 A B C है ना, ए बी सी, ये बी सी की वैल्यूज़ हैं। तो ये ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, तो ये क्या हो गया ज़ीरो, मतलब ये एम ज़ीरो है। फिर ज़ीरो ज़ीरो वन तो ये एम वन है, ज़ीरो वन वन तो ये एम थ्री है, ज़ीरो वन ज़ीरो तो ये एम टू है, वन ज़ीरो ज़ीरो तो ये क्या है, ये एम फोर है। तो ऐसे करके हर एक जगह पर आपने समझ लिया क्या minterm आने वाली है। अब कौन कौन सी मिन टर्म्स हैं यहाँ पर, वन थ्री सिक्स सेवन, तो one three six sorry six ये है और सेवन ये, तो वन थ्री सिक्स सेवन इन चारों जगह पर मैंने वन लिख लिया, बाकी सब जगह पे ज़ीरो लिखा। ये स्टेप्स अब आपको समझ में आ गई। सबसे पहले आपने देखा कि कितने वेरिएबल्स हैं kmap में, आपने उस हिसाब से डायग्राम बना लिया। आपने देख लिया कि जो सवाल दिया उसमें minterm लेना है कि maxterm लेना है। आपने कहा minterm लेना है क्योंकि Sum of Products का है, आ, तो Product of sum वाला स्टेटमेंट छोड़ दो, ये वाला स्टेटमेंट पढ़ो कि आपको वन कहाँ कहाँ लिखना है जहाँ पे minterm है। तो गिवन minterm चार हैं तो इन चारों जगह पर आप वन लिख दीजिए। इतना आपने कर लिया। इसके बाद आपको ये स्टेप करनी है, मेक अ रेक्टेंगुलर ग्रुप्स। अब रेक्टेंगुलर ग्रुप्स बनाने हैं आपको, और ग्रुप में या तो दो एलिमेंट हो या चार एलिमेंट हो या आठ एलिमेंट हो या सोलह एलिमेंट हो, ऐसा रहेगा। अब हमेशा ध्यान देना, जो ग्रुप बनेगा या तो ऐसा बनेगा या फिर ऐसा बनेगा, पर कभी तिरछा नहीं बनेगा, ऐसा ग्रुप कभी नहीं बनेगा, ठीक है। तो इन दोनों का कभी ग्रुप नहीं बना सकते आप, इन दोनों का ग्रुप नहीं बना सकते, ठीक। और वो हमेशा रेक्टेंगुलर होना चाहिए, ऐसा ग्रुप नहीं बन सकता, ठीक। ग्रुप हमेशा रेक्टेंगुलर रहेगा, या तो ऐसा या ऐसा, ठीक है। तो इन दोनों का एक ग्रुप बन जाएगा, इन दोनों का एक ग्रुप बन जाएगा। ग्रुप तो इन दोनों का भी बन सकता है, लेकिन ये दोनों एलिमेंट ऑलरेडी कवर हो चुके हैं, इसलिए हम ये तीसरा ग्रुप नहीं लेंगे, हम सिर्फ दो ग्रुप लेंगे, ठीक। हमें सारे एलिमेंट्स कवर करने हैं। चार एलिमेंट्स आ जाएं एक ही ग्रुप में, ऐसा हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। इसमें ये ज़ीरो तो लेना नहीं था ना, ये ज़ीरो लेना नहीं था, ठीक है, तो ये नहीं आ सकता। कोई भी तरीका नहीं हो रहा जिसमें ये चारों आ जाएं। तीन लेना नहीं है, हमेशा टू के पावर्स में ही लेना है। तो एक ग्रुप ये हो गया, एक ग्रुप ये हो गया। तो मैं क्या करता हूँ, ये दोनों ग्रुप्स बना लेता हूँ। इसको ग्रुप वन बोल दिया, इसको ग्रुप टू बोल दिया। अब ग्रुप वन के लिए आप ज़रा ध्यान से देखना कि Consider variables that are consistent in the group. इस ग्रुप में ए बी सी में से कौन से वेरिएबल्स की वैल्यूज कंसिस्टेंट है? जैसे मुझे बताओ, इन दोनों में, दोनों एलिमेंट में ए की वैल्यू क्या है? ए की वैल्यू तो इसमें भी ज़ीरो है और इसमें भी ज़ीरो है, यस और नो? ए की वैल्यू दोनों में ज़ीरो है, तो ए की वैल्यू पूरे ग्रुप में कंसिस्टेंट चल रही है, एक जैसी चल रही है हर एलिमेंट के लिए, उस ग्रुप के एलिमेंट्स के लिए, तो मैं उसको कंसिडर करूंगा। लेकिन ज़ीरो है इसलिए उसका कॉम्प्लीमेंट ले लूंगा, तो मैंने ए बार ले लिया। अब ज़रा बी को देखो, इन दोनों में इस ग्रुप के सभी एलिमेंट में देखो बी की वैल्यू क्या है, इधर ज़ीरो है इधर वन है, तो सेम है क्या? नहीं है। कंसिस्टेंट रहने का मतलब है सेम रहनी चाहिए पूरे ग्रुप के एलिमेंट्स के लिए, तो उस ग्रुप के एलिमेंट के लिए बी की वैल्यू सेम नहीं है, इसलिए बी को कंसिडर नहीं करें। कंसिडर सिर्फ उसी वेरिएबल को करना है जिसकी वैल्यू, जिसके लिए वैल्यूज कंसिस्टेंट है उस ग्रुप में। तो सी की वैल्यू देखो, सी की वैल्यू इधर भी वन है इधर भी वन है, मतलब वो सेम है, कंसिस्टेंट है, तो सी को एज it is लेते हैं क्योंकि वो वन था, ए को हमने बार किया क्योंकि वो ज़ीरो था। अब ये हमने ग्रुप वन के लिए निकाल लिया। ऐसे ही ग्रुप टू के लिए सोचो, ग्रुप टू के लिए क्या होगा, इसमें ए की वैल्यू कंसिस्टेंट है, दोनों जगह वन है तो ए ले लो। बी की वैल्यू कंसिस्टेंट है क्या, बी की वैल्यू वन है दोनों जगह, यानी वो भी कंसिस्टेंट है तो बी ले लो। वन है इसलिए कॉम्प्लीमेंट नहीं ले रहे हैं। और सी की वैल्यू एक जगह वन एक जगह ज़ीरो है इसलिए सी की वैल्यू नहीं ले रहे हैं। तो ये मैंने दो टर्म्स बना लिए ग्रुप वन ग्रुप टू से, दो ही ग्रुप्स बन रहे हैं। अब मुझे क्या करना है, इसको Sum of Products में रिप्रेजेंट करना है, तो सिंप्लीफाइड फॉर्म क्या हो जाएगा, इन दोनों का सम कर दीजिए, ए बार सी और ए बी। तो जो आपको ओरिजिनल सवाल दिया था वो ये सवाल था, ठीक है, और ये सवाल को आप सिंप्लीफाई करते हो तो फाइनली क्या आ जाता है, ये वाला आ जाता है। इसको आप दूसरे तरीके से भी कर सकते थे, है ना, दूसरे तरीके से भी कर सकते थे बुलियन आइडेंटिटीज लगा के, पर kmap के थ्रू भी कर सकते हैं और ये सिंपलेस्ट फॉर्म आ चुका है। इसी तरीके से एक सवाल और हम लोग देखेंगे, लेकिन इस बार हमें Product of Sums दिया है। या तो सवाल में बस इतना दिया होगा या सवाल में बस इतना एक्सप्रेशन दिया होगा, दोनों में से कुछ भी दे कोई दिक्कत नहीं है। हम इजीली ये समझ सकते हैं कि हमारी maxterm कौन सी है। यहाँ तो बिल्कुल क्लियर है कि maxterm M zero, M three, M six, M seven है और इनके बाइनरी ये रहे। और यहाँ से अगर आपको निकालना पड़ता तो इसके कारण आप बाइनरी बता सकते थे, इसके कारण आप बाइनरी बता सकते थे, इसके कारण बाइनरी बता सकते थे, इसके कारण बाइनरी, और इससे आपको मिल जाते maxterm. तो फाइनली चाहे ये दिया हो चाहे ये दिया हो, आप maxterm निकाल सकते हैं। maxterm आ जाने के बाद आपने देखा टोटल नंबर ऑफ वेरिएबल्स कितने हैं, तो वेरिएबल्स यहाँ पर तीन हैं, इसलिए ए बी सी के लिए मैंने यहाँ पर ही बनाया। कई बार चार वेरिएबल होते हैं तो ए बी एक तरफ ले लेते हैं और सी डी दूसरी तरफ ले लेते हैं। कई बार दो ही वेरिएबल्स होते हैं तो ए इधर ले लेते हैं, बी इधर ले लेते हैं। जहाँ पर दो आ जाएंगे वहाँ पर आपको दो दो बिट लिखना पड़ेंगे, जैसे यहाँ बी सी के लिए मैं लिख रहा हूँ और ए के लिए एक एक बिट लिख रहा हूँ। तो अब यहाँ पर आप maxterm देख रहे हो M zero, M one, M two, M three, M four, M five, M six, M seven, इस तरीके से, क्योंकि ये वन वन है और ये वन ज़ीरो है इसलिए ऐसा हो रहा है। अब maxterm जहाँ जहाँ आ रही है वहाँ पे आपको ज़ीरो लिखना है, तो M zero, M three, M six, M seven, M zero, M three, M six, M seven, इन जगह पे ज़ीरो लिख दिया, बाकी जगह वन रख लिया। यहाँ पे ग्रुपिंग भी जो करते हैं उसमें ज़ीरोज़ की ग्रुपिंग करते हैं। तो अब ज़ीरोज़ की ग्रुपिंग करेंगे, ज़रा सोचिए ज़ीरोज़ की ग्रुपिंग कैसे होगी। तो मान लीजिए एक ग्रुप तो ये बन जाएगा, दूसरा ग्रुप ये ये अकेला रहेगा, और तीसरे ग्रुप में इस अकेले को नहीं रख सकते, जितना मैक्सिमम बन सकता है उतना बड़ा ग्रुप बनाएंगे। अगर नहीं बन सकता तो बात अलग है, लेकिन क्योंकि यहाँ पर ये ग्रुप बन सकता है। अब आप कहोगे इस ये वाला एलिमेंट तो इसमें भी कॉमन आ चुका है, वो चलता है, है ना, उससे कोई दिक्कत नहीं है। कॉमन एक आध एलिमेंट कॉमन हो सकता है, अगर पूरे पूरे एलिमेंट कॉमन हो रहे हैं तो फिर ज़रूर गलत है, ठीक है, तो आपने कुछ रिडंडेंसी करी हुई है। तो ये एक ग्रुप हो गया, ये एक ग्रुप हो गया, और उसके बाद फिर ये अलग ग्रुप हो गया। तो टोटल कितने ग्रुप हो गए, तीन ग्रुप हो गए। तो मैंने ये तीन ग्रुप यहाँ मेंशन करे हुए हैं, ये ग्रुप वन है, ये ग्रुप टू है, ये ग्रुप थ्री है। अब हाँ, एक अकेला एलिमेंट भी हो सकता है ग्रुप में। अच्छा, ये जैसे पहला वाला ग्रुप है, अब आपको यहाँ प्रोडक्ट ऑफ सम दिया हुआ था, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, पहले यहाँ देखना है किस वेरिएबल की वैल्यू कंसिस्टेंट थी। तो ए की वैल्यू दोनों के लिए वन है, दोनों के लिए वन है, तो इसको कंसिडर करना है। लेकिन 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 जो भी वैल्यूज़ होंगी उनको इन्वर्ट कर देना, मतलब अगर वन आ रहा था तो ए मत लेना, ए बार लेना, ठीक है। और यहाँ पर बी की वैल्यू क्या है, बी की वैल्यू इधर वन वन है, कंसिस्टेंट है, यस, तो वन है तो यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट लेंगे, क्योंकि प्रोडक्ट ऑफ सम में उल्टा होता है ना, ज़ीरो है तो कॉम्प्लीमेंट नहीं लेते हैं, वन है तो कॉम्प्लीमेंट लेंगे, तो वैसे ही है, A bar plus B bar हो गया। फिर आप इस दूसरे वाले ग्रुप के बारे में सोचो, इसमें ए की वैल्यू तो चेंज हो रही है, कंसिस्टेंट नहीं है, क्योंकि इधर ज़ीरो है इधर वन है, तो इन दोनों एलिमेंट्स के लिए सेम होनी चाहिए वैल्यू। फिर बी की वैल्यू देखो तो हाँ, बी की वैल्यू कंसिस्टेंट है वन है, सी की वैल्यू भी कंसिस्टेंट है वन है, क्योंकि एक ही कॉलम में तो है वो, तो बी और सी दोनों है, लेकिन वन वन है दोनों के लिए, तो बी बार सी बार होना चाहिए, और बी बार सी बार के बीच में क्या होना चाहिए, प्लस होना चाहिए, क्योंकि ये सब ये प्रोडक्ट ऑफ सम है ना, तो maxterm को हमेशा हम इसी तरीके से लिख सकते हैं। और फिर ग्रुप थ्री है तो उसमें एक अकेला एलिमेंट है, तो उसमें सभी कुछ कंसिस्टेंट है, क्योंकि एक ही एलिमेंट, एक से ज़्यादा एलिमेंट होते तो आप सोचते कंसिस्टेंट है कि नहीं है, यहाँ तो सब कंसिस्टेंट है, तो ए बी सी तीनों हैं। अब क्योंकि तीनों जीरो है तो ए बी सी ले लेंगे, A plus B plus C, ठीक। अब ये तीनों टर्म्स का प्रोडक्ट कर लीजिए, ये है simplified version of this question. Clear? चलिए अब आपको समझ में आ गया है तो एक लास्ट चीज़ और देख लीजिए, उसके बाद हम एक दो सवाल करेंगे। जब ग्रुपिंग आप कर रहे हैं तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि इसको सर्कुलर मानिएगा। ये जो एलिमेंट है इसका एडजेसेंट ये भी है, ये फिर ये है, फिर ये है, इसका एडजेसेंट ये वाला एलिमेंट भी है और ये वाला एलिमेंट भी है। यस, मतलब अगर यहाँ वन है यहाँ वन है तो ये दोनों ग्रुप बन सकता है। समझ में आया? अगर आप इसको ऐसे फोल्ड कर देंगे ना तो ये दोनों एडजेसेंट हो जाएंगे। तो इसको सर्कुलर मानिएगा, ऊपर नीचे भी सर्कुलर मानिएगा और लेफ्ट राइट में भी सर्कुलर मानिएगा। तो ये दोनों का एक ग्रुप बन सकता है। आप ये सोचेंगे अरे ये ऐसे ऐसे ग्रुप नहीं बन रहा है, है ना, ये दोनों वन का जो ग्रुप बन रहा है वो ऐसे बन रहा है, ये एडजेसेंट हो जाएंगे अगर इसको मैं फोल्ड करके एक सर्कल बना दूंगा। और यही चीज़ ऊपर नीचे भी हो जाएगी, ये दोनों वन है तो यस ये दोनों बन सकते हैं। इनफैक्ट अगर चारों जगह वन है तो ये कॉर्नर ऐसा मिल सकता है, ये चार का एक ग्रुप बन सकता है, ठीक, ओके। और वन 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 लिया है तो ये दो वन का एक ग्रुप नहीं बनेगा, बल्कि इन चारों का एक सिंगल ग्रुप बनेगा। मैंने कहा कि जितना मैक्सिमम एलिमेंट्स कवर कर सकते हैं उतना मैक्सिमम एलिमेंट्स कवर करना है, बस एलिमेंट की संख्या टू की पावर्स में होनी चाहिए। ये तो हो गई ग्रुपिंग के बारे में। अब डोंट केयर टर्म्स क्या होते हैं, कुछ minterm या maxterm को आप डोंट केयर भी ट्रीट करते हो। जैसे ये minterm है वन और ये है डोंट केयर, तो आप अकेले इसका ग्रुप नहीं बनाओगे, आप इस पूरे का एक ग्रुप बनाओगे। तो ये डोंट केयर है, इसका मतलब ये है कि इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि ये ज़ीरो है कि वन है, इस पर डिपेंड नहीं कर रहा है, ठीक है। सो डोंट केयर को ऐसे क्रॉस से डिनोट करते हैं, ना उसमें ज़ीरो लिखते हैं ना वन लिखते हैं, पर वो ग्रुपिंग में शामिल हो सकता है। अब देखिए ये सवाल 2023 में आया था, आप चाहें तो वीडियो को पॉज करिए और इस सवाल को सॉल्व करिए, उसके बाद फिर मैं इसका सोल्यूशन बताऊंगा। आंसर आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा मेरा आंसर सुनने के पहले। तो चलिए अब मैं इसका सोल्यूशन बता रहा हूँ, वीडियो पॉज कर लिया होगा आपने, अब मैं इसका सोल्यूशन बता रहा हूँ। यहाँ पर थोड़ा सा ट्रिकी ये था कि आपको चार ऑप्शंस ये नहीं दिए, ये हैं चार ऑप्शंस, ठीक है। तो ये आंसर्स हैं। अब इन चारों में कौन सा आंसर है, आपने कहा कि मान लो ए आंसर है, या या आपने कहा शायद डी आंसर है, तो आपने डी बोला, लेकिन डी डी ऑप्शन नहीं है, वो बी ऑप्शन है, क्योंकि यहाँ बी ऑप्शन में डी लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ट्रिक इन्होंने खेल ली थी स्टूडेंट्स के साथ और कई लोगों के आंसर गलत हो गए होंगे इस चक्कर में सही निकालने के बाद भी, तो थोड़ा कभी कभी ऐसा हो जाता है, ध्यान रखिएगा। अब आपको कंसिडर करना है following min term expression. Min term expression बोला है, सिग्मा लिखा हुआ है, इतने से आपको समझ में आई गया कि Sum of Products दिया हुआ है। The min term two seven eight and thirteen are don't care. अच्छा, इसमें इतनी सारी मिन टर्म्स हैं जिसमें से आपको बोला है कि जो टू है, सेवन है, एट है और थर्टीन है, ये डोंट केयर है, मतलब इस जगह पे क्रॉस लिखिएगा, वन मत लिखिएगा, क्रॉस लिखिएगा। The minimal sum of products from, अब वही सिंप्लीफाई करना है kmap लगा के। तो आप क्या करना, सबसे पहले तो वो kmap वाला डायग्राम बनाना, और इसमें कितने वेरिएबल्स आपको दिख रहे हैं, चार वेरिएबल दिख रहे हैं पी क्यू आर एस। तो आप जो डायग्राम बनाओगे, ठीक है, इस तरीके से आप डायग्राम बनाओगे, तो यहाँ पे लिखो पी क्यू, यहाँ लिखोगे आर एस, ठीक है, यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो आएगा, ज़ीरो वन आएगा, यहाँ वन वन आएगा, ध्यान रखना, यहाँ वन ज़ीरो, ये zero zero, zero one, one one, one zero. अब यहाँ पे अगर आप मिन टर्म्स को देखोगे तो ये हो जाएगा M zero, M one, M two, M three, ठीक है, M four, M five, M six, M seven, M eight यहाँ आएगा नीचे, ठीक है, क्योंकि वन ज़ीरो इधर है ना, एम नाइन, एम टेन इधर आएगा, एम इलेवन इधर आएगा, एम ट्वेल्व इधर आएगा, एम थर्टीन इधर आएगा, एम फोर्टीन इधर आएगा, एम फिफ्टीन इधर आएगा। आप देख सकते हो ये वन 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 है ना, तो ये एम फिफ्टीन है, तो यस ये हो गया। अब इस चीज़ को हम सॉल्व करते हैं। इसमें कहाँ कहाँ आपको वन लिखना है, ये जो मिन टर्म्स हैं इनमें वन लिखना है, लेकिन इसमें भी टू सेवन एट थर्टीन पर क्या कर देना है, आपको क्रॉस कर देना है। तो I guess आपको समझ में आ जाएगा। इस डायग्राम को मैंने यहाँ पर बना लिया है, आप इस डायग्राम को अच्छी तरीके से देख लीजिए। तो ये देखिए ज़ीरो है तो ये एम ज़ीरो है, मैं यहाँ पे लिखता भी जाता हूँ, आप ध्यान से देखिएगा। आप सबसे पहले जहाँ पे डोंट केयर है ना वहाँ पे क्रॉस कर लीजिए। तो कौन कौन से पे डोंट केयर था एक बार फिर देख लीजिए। टू सेवन एट थर्टीन, चार हैं, टू सेवन एट थर्टीन, तो टू मतलब ये रहा टू सेवन एट थर्टीन, इस पर मैंने क्रॉस कर दिया, इसका मतलब ये डोंट केयर है। बाकी जगह पे वन लिखिएगा क्योंकि ये Sum of Products है। तो आपने एम ज़ीरो पे वन लिख दिया, एम टू पे तो हो गया, एम फाइव, एम फाइव क्या है, एम फाइव ये रहा, इस पे वन लिख लिया, एम सेवन तो हो चुका है, एम एट भी हो चुका है, एम टेन, टेन कहाँ है, ये रहा, इस पे वन लिख दिया, फिर थर्टीन, थर्टीन हो चुका है, फिफ्टीन, फिफ्टीन ये रहा वन, तो ये हमारा बन चुका है। अब इसमें हमें देखना है कि कितने हम ग्रुप्स बना सकते हैं, मैक्सिमम कितने ग्रुप्स हो सकते हैं। तो देखो मैं एक ग्रुप तो ये बना पा रहा हूँ, आप देखेंगे ये एक ग्रुप है, क्लियर है, ये चार का एक ग्रुप बन रहा है। डोंट केयर वालों को भी ग्रुप में शामिल करते हैं, और ये चार का एक ग्रुप बन रहा है, ये देख रहे हैं, अभी मैंने आपको समझाया था, ये चार का एक ग्रुप बन रहा है क्योंकि ये सर्कुलर है ना चारों तरफ से, तो ये एक ग्रुप बन गया। तो दो ग्रुप्स हमारे बन रहे हैं, तो एक ग्रुप ज़ीरो है, एक ग्रुप वन है, इस ग्रुप वन है, एक ग्रुप टू है। तो ग्रुप वन ले लेता हूँ पहले मैं, ग्रुप वन किसको ले लेता हूँ, ये ग्रुप वन बीच वाले चार जो हैं उसको ले लेता हूँ। उसमें आपको ये देखना है कि आ, कौन कौन सा कंसिस्टेंट है, वो वेरिएबल आपको कंसिडर करना है। तो कौन कौन सा कंसिस्टेंट है वो देख लीजिए। तो सबसे पहले P को देखिए, तो क्या P कंसिस्टेंट है? नहीं, P की वैल्यू तो ज़ीरो वन चेंज हो रही है, तो P कंसिस्टेंट नहीं है, पर Q कंसिस्टेंट दिख रहा है मुझे, तो Q को आपको कंसिडर करना है। फिर R को देखिए, R कंसिस्टेंट है क्या? नहीं, इधर ज़ीरो और वन है तो ये कंसिस्टेंट नहीं है। S देखिए वो कंसिस्टेंट दिख रहा है, तो Q S तो आ गया, क्योंकि दोनों वन वन थे तो हमने कॉम्प्लीमेंट नहीं लिया है, क्यू एस ले लिया। तो ग्रुप वन से आपका आ चुका है। और अब हम बात करते हैं ग्रुप टू से। ग्रुप टू, ग्रुप टू में क्या है? ग्रुप टू में जो चार एलिमेंट्स आपको कॉर्नर के दिख रहे हैं उसमें देखिए पी की वैल्यू कंसिस्टेंट है क्या? नहीं, पी की वैल्यू ज़ीरो भी है, वन भी है, नहीं नहीं नहीं, तो पी तो नहीं लेंगे। फिर क्यू को देखिए, क्यू कंसिस्टेंट है क्या? हाँ, क्यू कंसिस्टेंट है तो क्यू ले लेंगे, लेकिन वो ज़ीरो है इसलिए क्यू बार लेंगे। फिर आर देखिए, आर कंसिस्टेंट है क्या? नहीं, आर कंसिस्टेंट नहीं है। एस कंसिस्टेंट है? हाँ, एस कंसिस्टेंट है, पर वो ज़ीरो है इसलिए एस बार लेंगे। और क्योंकि ये Sum of Products में आपको एक्सप्रेस करना है तो ये हो जाएगा Q S plus Q bar S bar. ऐसा कोई ऑप्शन है? ऐसा कोई ऑप्शन है? ये वाला ऑप्शन दिख रहा है बी। अब बी ऑप्शन यहाँ पर है, मतलब C is the correct answer. समझ में आया? C is the correct answer. ठीक है, एक और सवाल 2018 में आया था, इसको करिए, ये और आपको इजी लगेगा। What is the, आप, आप पढ़ लीजिए, आप वीडियो को पॉज कर लीजिए, आप अच्छे से पढ़ लीजिए, सॉल्व कर लीजिए, उसके बाद वीडियो को रिज्यूम करिएगा। लेकिन रिज्यूम करने से पहले आप अपना आंसर कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख देना। तो यहाँ पे आपको दिया हुआ है what is the minimal form of Karnaugh map shown below. ये एक मैप आपको गिवन है, मैप में आपको ये सब दिया हुआ है, डोंट केयर भी दिए हुए हैं, वन भी दिया हुआ है, और assume that X denote the don't care, ठीक है। और अब आपको मिनिमल फॉर्म बताना है, मतलब इसको सिंप्लीफाई करके बताना है। और जब नहीं कहा जा रहा है तो ये, अच्छा सवाल जो दिया था उसमें ये एम नहीं लिखा था नीचे, ठीक है, पर ये अंडरस्टूड है, ये मैंने आपको समझाने के लिए बना दिया। चलिए तो इस सवाल को अब सॉल्व करते हैं। इसमें सबसे पहले हमको ग्रुप्स बनाने हैं, तो कौन-कौन से ग्रुप्स बनेंगे देखिए ज़रा। हमें कोशिश ये करनी है कि एक ग्रुप में सबसे मतलब जितने ज़्यादा एलिमेंट हो सकते हैं वो लेना है, लेकिन वो एलिमेंट्स की संख्या टू की पावर्स में चलनी चाहिए। तो एक ग्रुप तो मुझे ये दिखाई दे रहा है, जस्ट अ सेकेंड, एक ग्रुप तो मुझे ये दिखाई दे रहा है इन चारों का। इस ग्रुप में चार से ज़्यादा नहीं आ सकते थे, आठ नहीं आ सकते थे, मतलब इसलिए चार लेना पड़ा मेरे को। एक ग्रुप मेरे को दिख रहा है इन चारों का, ठीक है, इन चारों का एक ग्रुप दिख रहा है, और उसके अलावा मुझे एक इन चारों का भी दिख रहा है, ये, ये, ये और ये, इन चारों का भी दिख रहा है, ठीक है। तो एक एक करके तीनों ग्रुप्स का देखते हैं। सबसे पहले ये ऑरेंज वाला ही देख लेता हूँ ग्रुप, ग्रुप वन इसको बोल देता हूँ। और इसमें क्या है तो देखो इसमें सी की वैल्यू कंसिस्टेंट नहीं है, पर डी की वैल्यू कंसिस्टेंट है, पर ज़ीरो है इसलिए बार लगेगा। ए की वैल्यू ज़ीरो, ए की वैल्यू कंसिस्टेंट नहीं है, बी की वैल्यू कंसिस्टेंट है पर उस पर ज़ीरो है तो बार लगेगा, तो बी बार डी बार। तो ये तो देखो चारों ही ऑप्शंस में आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये पहला ग्रुप तो सही हो गया। दूसरा ग्रुप देख लीजिए आप, ग्रुप टू। ग्रुप टू में आप किसको ले लेते हैं, इन चारों को ले लीजिए, ठीक है, इन चारों को ले लीजिए। तो इसमें सी की वैल्यू कंसिस्टेंट है लेकिन उस पर बार आएगा, और डी की वैल्यू कंसिस्टेंट नहीं है, ए की वैल्यू भी कंसिस्टेंट नहीं है, पर बी की वैल्यू कंसिस्टेंट है और वो ज़ीरो है, इसका मतलब बार आएगा, तो बी बार सी बार, ठीक है। अब बी और डी ऑप्शन दोनों मैच, दोनों में ये चीज़ आ रही है, पर अभी एक ग्रुप और है, तो वैसे तो आप डी ऑप्शन लगा ही सकते हो क्योंकि एक ग्रुप और है तो उसमें भी कुछ आएगा, है ना। तो बी ऑप्शन में तो तीसरा ग्रुप है ही नहीं, तो तीन ग्रुप है। वैसे तो सोचो तीन ग्रुप हैं तो मैं वैसे ही डी ऑप्शन लगा देता क्योंकि डी ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें तीन ग्रुप्स हैं, पर फिर भी चलिए कर लेते हैं। आ, ये जो सबसे ऊपर वाला मैंने ये चारों का एक ग्रुप लिया हुआ है, इसको हम देखने वाले हैं। इसमें सी की वैल्यू तो कंसिस्टेंट है पर ज़ीरो है इसलिए बार लगा रहा हूँ, डी की वैल्यू भी कंसिस्टेंट है उस पर बार लगा रहा हूँ, पर ऑब्वियस सी बात है ए और बी की वैल्यू तो कंसिस्टेंट नहीं है। तो बस इन तीनों को आपको ऐड करना है, तो आपका रिजल्ट आ गया B D B bar D bar plus B bar C bar plus C bar D bar, बस ये हो गया। तो यही चीज़ यहाँ पर हमने करी है, इसी चीज़ को मैंने नीचे लिखा हुआ था लेकिन ठीक है मैंने यहीं पे कर दिया सॉल्व, तो हो ही गया। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। और इसके बाद अब आपके लिए कुछ बचा नहीं है कंप्यूटर्स के सिलेबस में, इतना अगर आप कर लेंगे तो आप कंप्यूटर का सिलेबस पूरा कर लिया है, आपके अच्छे मार्क्स भी आ जाएंगे। कोशिश करिए कि 20 के 20 सवाल आप कर सकें। आपको जो 20 मिनट मिलेगा उसमें आपको इंग्लिश का सेक्शन और कंप्यूटर का सेक्शन दोनों करना रहेगा, लेकिन उसमें कंप्यूटर के सेक्शन के ही 20 सवाल आने वाले हैं। तो कोशिश करिए कि 20 मिनट में कम से कम ये 20 सवाल तो आपसे हो ही जाएँ। इंग्लिश वाले सेक्शन से अगर बनता है तो ठीक है, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। इस सेक्शन में आप मैक्सिमम स्कोर कर सकते हैं। बाकी मैथ्स और रीजनिंग पर भी आपको ध्यान देना है। आपका एग्ज़ाम नज़दीक आ रहा है इस साल वाला 2024 वाला, पर अगर आप 2025 या 2026 की भी तैयारी कर रहे हैं तो ये सिलेबस आपको काम आने वाला है। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने पूरी सीरीज़ देखी होगी। अगर आप सीरीज़ मिस कर गए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आप देखिए, इस सीरीज़ का रजिस्ट्रेशन लिंक आपको मिल जाएगा जो फ्री ऑफ कॉस्ट है, और वहाँ से आप ये नोट्स भी डाउनलोड कर पाएंगे और इससे आप बहुत जल्दी अपनी तैयारी कर लेंगे, जिससे कि आपके NIMCET में अच्छी रैंक आ जाए। ध्यान रखिएगा, NIMCET का एग्ज़ाम जिस दिन आपका कवर हो जाए, कंप्लीट हो जाए, उस दिन के बाद से आप रिजल्ट का वेट मत करिएगा। जिस भी कॉलेज में आप एडमिशन लेने वाले हैं उसके लिए तैयारी आप उसी दिन से स्टार्ट कर दीजिएगा, वरना लेट हो सकते हैं। आपको फर्स्ट सेमेस्टर में अगर अच्छा स्कोर लाना है तो आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से स्टार्ट कर देना है और कैंपस प्लेसमेंट भी अच्छा चाहिए। आप मान लीजिए अच्छे एनआईटी में जाते हैं, लेकिन उस एनआईटी में आप सोच के देखिए अच्छी कंपनीज आ रही हैं, पर आपका अगर उसमें सिलेक्शन नहीं हुआ तो आपको बहुत मलाल रहेगा। इसलिए तैयारी में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए और NIMCET का एग्ज़ाम जिस दिन हो जाए उसी दिन से आप C, C plus plus, D S A वाला बैच ज्वाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको मेरे बैचेस की जानकारी मेरी वेबसाइट premium dot mysirg dot com पर मिल जाएगी, आप वहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा जो लोग NIMCET की तैयारी कर रहे हैं 2025-2026 के लिए, वो लोग कोचिंग में ही ज्वाइन करके प्रॉपरली तैयारी करें, बिकॉज ये सारी चीज़ें आप सिर्फ बुक से पढ़कर नहीं कर सकते हैं। इसके लिए आपको बहुत प्रैक्टिस की ज़रूरत पड़ती है और प्रैक्टिस के लिए आपको बहुत सारा मटेरियल प्लस गाइडेंस की ज़रूरत पड़ती है, जिससे कि आप अपने स्कोर को इम्प्रूव कर पाते हैं। और इसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा शरद सर का, शरद सर की क्लासेस और impetus gurukul की साइट पर जाके आप पूरी डिटेल भी ले सकते हैं या लिंक आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। आप उनसे बात कर सकते हैं और अपना कोचिंग स्टार्ट कर सकते हैं। This is my recommendation if you are really willing to get into top N I Ts and you want to crack big packages in the top notch companies, तो ये आपके पास ऑप्शन है। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये सीरीज़ पसंद आई होगी। पसंद आई है तो आप हौसला बढ़ाने के लिए इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के बीच में, और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ NIMCET की तैयारी नहीं है, यहाँ पे प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के कोर्सेज भी मिलते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट भी मिलते हैं, पेड कोर्सेज भी हैं, दोनों तरह के कोर्सेज हैं। आप इनफैक्ट अभी चैनल को अगर एक्सप्लोर करें तो आपको बहुत सारी लैंग्वेजेस का कॉन्टेंट यहाँ पर मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, good bye.